Good afternoon all of you. Nalanda IAS academy Thakurdwara में आपका स्वागत है। आ, मैं उत्तर प्रदेश की अगली क्लास के साथ में जो है आपके साथ तैयार हैं। आ, उत्तर प्रदेश में जो है हमने अब तक जो है काफ़ी टॉपिक करवा दिए हैं आपको, और ये हमारी आज जो है सातवीं क्लास है। इससे पहले जो है वो छः क्लास हो चुकी हैं, है नहीं। आप उसको जो है ना आप नालंदा के जो नालंदा यूट्यूब चैनल है NALANDAEDUCATION के नाम से, आप उस पर जो है ना देख सकते हैं, है नहीं। तो आज हमारा नया टॉपिक है, हम उत्तर प्रदेश के नए टॉपिक के साथ में तैयार हैं, और हमारा उत्तर प्रदेश का जो नया टॉपिक है तो वो है आपका उत्तर प्रदेश की जनजातियां, है नहीं। देखो उत्तर प्रदेश की जनजातियों में अगर देखा जाए कि उत्तर प्रदेश में जो है सर्वाधिक जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं, तो अगर आपसे पूछे जो है कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो सर्वाधिक जनजाति वाला जिला कौन सा है? इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, सर्वाधिक जनजाति वाला जिला, ठीक है भैया। तो सर्वाधिक जनजाति वाला जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जनजाति वाला जो जिला है वो है सोनभद्र। कौन सा है भैया? सोनभद्र, ठीक है। लेकिन अगर यहीं से आपसे अगला क्वेश्चन पूछ ले जाए कि न्यूनतम जनजाति वाला जिला, न्यूनतम जनजाति वाला जिला, तो न्यूनतम जनजाति वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम जनजाति वाला जो जिला है वो है बागपत। कौन सा है जी? ये है आपका बागपत, है नहीं, ध्यान रखना है। तो सर्वाधिक जनजाति वाला जिला सोनभद्र है और न्यूनतम जनजाति वाला जिला जो है वो बागपत है। आपसे गए कि यूपी का ऐसा कोई जिला, यूपी का ऐसा कोई जिला, यूपी का ऐसा कोई जिला जिला जहां एक भी जनजातियां नहीं पाई जाती हैं, जहां एक भी एक भी जनजाति नहीं पाई जाती है, जहां एक भी जनजाति नहीं है, ठीक है, तो वो कितने हैं? तो वो हैं दो। और वो दो कौन कौन से हैं? तो एक तो है आपका अयोध्या, ठीक है भैया, और एक आपका क्या है? तो एक है आपका जालौन। क्या है? एक है आपका जालौन और एक है आपका अयोध्या। तो एक अयोध्या है और एक जालौन है, है नहीं। तो सर्वाधिक आपका सोनभद्र में, न्यूनतम आपका जो है वो बागपत में, और ऐसा कोई जिला उत्तर प्रदेश का जहां एक भी जनजाति नहीं है तो वो है आपका अयोध्या और जालौन, ठीक है, ध्यान रखने। उसके अलावा अगर हम कहें उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति, ठीक है, यूपी की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो यूपी की सबसे बड़ी जनजाति आपको ध्यान रखना है कि यूपी की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, तो यूपी की सबसे बड़ी जनजाति है थारू। कौन सी जनजाति है? थारू जनजाति है। ये उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, है नहीं, ध्यान रखना। और यहीं से अगला क्वेश्चन अगर आपसे पूछ ले कि यूपी की सबसे छोटी जनजाति, यूपी यानी उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की सबसे छोटी जनजाति कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सबसे छोटी जनजाति जो है वो बनरावत है। कौन सी है भैया? बनरावत। तो उत्तर प्रदेश की सबसे छोटी जनजाति बनरावत और उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? थारू। अच्छा, यहीं पे आपसे पूछ ले कि भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है। अगर वो आपसे कहे कि भारत की, तो भारत की सबसे बड़ी जनजातियां कौन कौन सी हैं? तो भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी जनजाति में आपको ध्यान रखना है दो जनजातियां हैं, और एक कौन कौन सी है? तो एक आपका होता है भील और एक आपका होता है गोंड। एक क्या होता है? एक होता है आपका भील और एक होता है आपका गोंड, है नहीं। इन्हीं में क्या होता रहता है कि कभी भील फर्स्ट नंबर पे हो जाती है तो कभी आपका गोंड फर्स्ट नंबर पे हो जाती है, कभी गोंड फर्स्ट नंबर पे हो जाती है, कभी भील नंबर भील फर्स्ट नंबर पे हो जाती है। वर्तमान की कंडीशन ये है कि भील जो है वो सबसे बड़ी जनजाति है। तो भारत की सबसे बड़ी जनजातियों में भील और गोंड है, वर्तमान में आपका गोंड बनी हुई है। लेकिन यहीं से आपसे पूछ ले कि दक्षिण भारत की, है नहीं, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो यहीं अगर आपसे कहे कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी कौन सी है, तो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति है टोडो जनजाति। कौन सी जनजाति है? टोडो जनजाति है, है नहीं, ध्यान रखना है। उसके अलावा अगर आपसे कहे कि सबसे खतरनाक जनजाति कौन सी है, तो सबसे खतरनाक जनजाति के बारे में अगर आपसे पूछ ले तो सबसे खतरनाक जनजाति कौन सी है? तो सबसे खतरनाक जनजाति है आपका सेंटलीज। कौन सी जनजाति है? सेंटलीज जनजाति है। और ये सेंटलीज जनजाति कहाँ पे पाई जाती है? तो ये सेंटलीज जनजाति जो है वो अंडमान निकोबार में पाई जाती है। तो भारत की सबसे बड़ी भील और गोंड, और दक्षिण भारत की सबसे बड़ी कौन सी हो जाएगी? टोडो हो जाएगी। और सबसे खतरनाक जनजाति कौन सी है? तो वो सेंटलीज है, अंडमान निकोबार में पाई जाती है। उसके अलावा आपसे पूछ ले कि पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी जनजाति के लिए आपसे बोडो जनजाति पूछी जी जाती है। बोडो जनजाति आपसे पूछ ली जाती पूछ ली जाती है, है नहीं, ध्यान रखना। उसके अलावा आपसे कहे कि भारत में सबसे ज़्यादा जनजातियां कहाँ पे पाई जाती हैं? तो भारत में सबसे ज़्यादा जनजातियां जो हैं वो मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। कहाँ पे पाई जाती हैं? मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं, है नहीं। एक बार फिर से देख लो इसको। भारत की सबसे बड़ी जनजाति भील और गोंड है, जिसमें सबसे बड़ी वर्तमान में भील है। उसके बाद में कहेगा कि वो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति आपका जो है वो डोडो है। उसके बाद में आपसे वो कहेगा कि सबसे खतरनाक जनजाति कौन सी है? तो सबसे खतरनाक जनजाति जो है वो सेंटिलीज है, है नहीं, ध्यान रखना। उसके बाद में कहेगा कि वो पूर्वोत्तर भारत में सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? तो पूर्वोत्तर भारत में सबसे बड़ी जनजाति आपका जो है वो बोडो है। आपसे कहेगा कि भारत में सर्वाधिक जनजातियां कहाँ पे पाई जाती हैं? तो वो आपका मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं, है नहीं। यहाँ देख लो, सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियों वाला जिला सोनभद्र है। न्यूनतम जनजातियों वाला जिला जो है वो बागपत है। यूपी का ऐसा जिला जहां एक भी जनजाति नहीं पाई जाती है, अयोध्या और जालौन है। उसके बाद में आपसे पूछे यूपी की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है, थारू है। उसके बाद में कहे यूपी की सबसे छोटी जनजाति कौन सी है, तो यूपी की सबसे छोटी जनजाति, तो यूपी की सबसे छोटी जनजाति कौन सी है, तो यूपी की सबसे छोटी जनजाति आपका बनरावत है। ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। अब कुछ मैं आपको जनजातियां बता दूं कि कौन सी जनजाति कहाँ पे पाई जाती है, है नहीं। जैसे सर्वाधिक जनजातियां आपका सोनभद्र में पाई जाती हैं, है नहीं। तो सोनभद्र में कौन कौन सी जनजातियां पाई जाती हैं, है नहीं। उसके अलावा जैसे उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति थारू है, तो इस थारू की क्या विशेषता है, है नहीं। उसके अलावा जो है आपको ध्यान रखना है कि जैसे मान लो महीगीर जनजाति पाई जाती है, उसकी क्या विशेषता है। उसके अलावा बुक्सा जनजाति पाई जाती है, उसकी क्या विशेषता है, नहीं। तो इन जनजातियों को हम आगे देख लेते हैं, मैप पर देख लेते हैं, नहीं। देखो यहाँ से आगे चलते हैं। देखो भैया, पहले तो हम एक मैप ड्रा कर लेते हैं, नहीं। इस तरीके से हम मैप ड्रा कर लेते हैं, नहीं। यहाँ से आपको देखना है, ये मैप ड्रा कर लो, यहाँ से आप मैप बना लो इस तरीके से, है नहीं भैया। ये आपका है नहीं, यहाँ से ऐसे देखो, ठीक है, ये ध्यान रखना। ये उत्तर प्रदेश का मैप है, है नहीं, ध्यान रखना, जिसमें मैंने आपको बताया था कि ये नेपाल होगा इधर, ठीक है। आ, उसके अलावा मैंने आपको यहाँ पे बताया था ये यूके यानी उत्तराखंड होगा आपका ये, है नहीं। और उसके अलावा मैंने आपको बताया था यहाँ पे ये एचपी होगा, हिमाचल प्रदेश होगा, ये आपका हरियाणा होगा इधर आपका। और इसके अलावा मैंने आपको बताया था यहाँ पे आपका ये राजस्थान होगा। और उसके अलावा मैंने आपको यहाँ पे बताया था एमपी यानी यहाँ पे आपका मध्य प्रदेश होगा, मध्य प्रदेश होगा, ठीक है। और उसके अलावा आपको ध्यान रखना यहीं से आपको इधर एक इधर और एक इधर, तो ये तो आपको झारखंड मिलेगा देखने के लिए, है नहीं। और ये आपको देखने के लिए मिलेगा आपका छत्तीसगढ़ देखने के लिए मिलेगा, और पूरब में आपका क्या मिलेगा, पूरब में आपका बिहार देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। ये इस तरीके से हो गया, है नहीं। अब हम बात करते हैं सबसे बड़ी जनजाति उत्तर प्रदेश की हमने क्या पढ़ी थी, तो उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति हमने पढ़ी है आपका थारू। कौन सी है? थारू। अब थारू कहाँ पे पाई जाती है, तो आपको मैं बता दूं, जैसे यहाँ पे आपको एक जिला ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे लखीमपुर खीरी है, है नहीं, लखीमपुर खीरी है। उसके अलावा एक जिला यहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा बहराइच, है नहीं, ये बहराइच है। उसके अलावा एक जिला मैंने आपको यहाँ पे बताया था गोरखपुर, एक जिला यहाँ पे हो गया ये आपका गोरखपुर। तो एक तो आपको ध्यान रखना लखीमपुर खीरी, एक आपको ध्यान रखना बहराइच, और एक आपको ध्यान रखना है गोरखपुर, है नहीं, ध्यान रखना। जो आपका वो थे ना नेपाल से सटे हुए वाले जिले, एक तो वो आपको ध्यान रखना। उसके अलावा जो गोरखपुर बताया था मैंने आपको, तराई क्षेत्र वाला जो जिला है गोरखपुर, एक आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो इन जिलों में स्पेशली यहाँ पे मैं आपको बता दूं, इन जिलों में यहाँ पर स्पेशली जनजाति पाई जाती है, और उस जनजाति का नाम क्या है, तो उस जनजाति का नाम है थारू जनजाति।
कौन सी जनजाति है? थारू जनजाति। और ये जो थारू जनजाति है ना बेटा, ये ना उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। कैसी जनजाति है? उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। अब इसकी कुछ विशेषता मैं बता दूं, जैसे यहाँ से थारू जनजाति से जुड़े हुए कुछ शब्द हैं, जैसे एक तो शब्द है जाड़, है नी, और एक शब्द है यहाँ पर पक्की ओढ़। एक शब्द हो गया आपका ये पक्की ओढ़ हो गया, है नी। और एक शब्द आता है यहाँ से, आपको ध्यान रखना है, लठ भरवा। एक शब्द आता है यहाँ से लठ भरवा, है नी। तो देखो इन शब्दों को मैं समझा देता हूँ आपको। आप एक काम करना, आप वीडियो को रोक रोक के जो है ना आप अपनी नोटबुक में लिख लेना कि क्या क्या चीज़ें होती हैं ये, बट मैं यहाँ पे बता देता हूँ, है नी। तो थारू जनजाति से जुड़े हुए आपके वर्ड हैं जाड़। अब जाड़ क्या होता है? जाड़ में मैं आपको बता दूं, जैसे हमारे यहाँ पे कोई मेहमान वगैरह आता है तो हम उसको चाय बना के पिलाते हैं, हम उसको दूध बनाते हैं, दूध बना के पिलाते हैं, नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, थारू जनजाति में ना एक जाड़ होता है, चावल से तैयार किया गया मदिरा, चावल से तैयार किया गया एक मदिरा होता है। जो भी इन थारू जनजाति में जो भी मेहमान के तौर पे आता है ना, तो उसको चावल से बना हुआ ये मदिरा दिया जाता है, जिसको कहा जाता है आपका जाड़, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें पक्की ओढ़ क्या होता है, तो पक्की ओढ़ जैसे हमारे समाज में जैसे शादी विवाह की रस्म करी जाती है, तो शादी विवाह की रस्म से पहले ना एक जो है वो शादी पक्की की जाती है मेल और फीमेल की तरफ से, जिसको हमारे यहाँ पे कहा जाता है इंगेजमेंट, है नहीं। तो इन थारू समाज में जो है ना विवाह की जो परंपरा होती है, विवाह के लिए जो एक तरीके से पक्की रस्म करी जाती है, तो उसको कहा जाता है पक्की ओढ़, कि भैया ये आपका विवाह क्या हो गया, ये पक्का हो गया, इस तारीख को इनकी शादी कर दी जाती है। तो इस परंपरा को कहा जाता है पक्की ओढ़, है नहीं। लठ भरवा किसको कहते हैं? लठ भरवा आपको मैं बता दूं, जैसे मान लो एक दंपत्ति हस्बैंड वाइफ है, है नहीं। तो हस्बैंड वाइफ में क्या होता है, अगर हस्बैंड की मृत्यु हो जाती है ना, और तो होता क्या है, जब हस्बैंड की मृत्यु हो गई ना, तो वाइफ वाइफ की जो फैमिली होती है, तो वाइफ की फैमिली के द्वारा क्या करा जाता है कि पूरे थारू समाज को ना पेट भरवा, पेट भर के भोजन खिलाया जाता है, है नहीं। मतलब महिला के परिवार की ओर से खिलाया जाता है पूरे थारू समाज को, ये ध्यान रखना। तो ये लठ भरवा होता है, तीनों समझ में आ गया होगा, है नहीं। उसके बाद में अगर मान लो आपसे पूछे कि भैया ये थारू जो जनजाति है, थारू जनजाति का जो है प्रमुख त्योहार क्या है, तो इनका प्रमुख त्योहार है बजहर। इनका प्रमुख त्योहार क्या है, तो इनका प्रमुख त्योहार है बजहर। और ये जो बजहर बनाते हैं ना, ये वर्षा ऋतु के मौसम में बनाते हैं। तो वर्षा ऋतु के मौसम में इनके द्वारा मनाया जाने वाला प्रमुख त्योहार क्या है, तो वर्षा ऋतु के मौसम में इनके द्वारा मनाया जाने वाला प्रमुख त्योहार है आपका बजहर।
लेकिन अगर कहें कि शोक के रूप में क्या बनाते हैं, तो शोक के रूप में ये मनाते हैं क्या? दीपावली को। तो दीपावली को ये शोक के रूप में मनाते हैं, है नहीं। दीपावली को किसके रूप में मनाते हैं? दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि ये कहते हैं कि दीपावली से पहले, दीपावली से एक दो दिन पहले जो है ना, इनके पूर्वजों के साथ में कोई घटना घटित हुई है और इनके पूर्वजों की वहाँ पे जो है वो मृत्यु वगैरह देखने के लिए मिली है, मतलब उनके साथ में अनहोनी हो देखने के लिए मिली है। तो इसलिए वो कहते हैं कि दीपावली हमारे लिए कोई त्यौहार, प्रमुख त्यौहार नहीं है, ये हमारे लिए एक शोक का त्यौहार है। तो थारू जनजाति का शोक के रूप में त्यौहार मनाती है कौन सा? दीपावली को। और प्रमुख त्यौहार क्या है इनका? बजर है। और जाड़, पक्की और लठबरवा सब ये इन्हीं की परंपराओं से रिलेटेड वर्ड हैं, है नहीं, ध्यान रखना। उसके बाद में कहे कि थारू जनजाति जो है उनका प्रमुख वो क्या है, क्या बोलते हैं? इष्ट देवता। इष्ट देवता यानी जिनकी ये पूजा करते हैं, है नहीं, इनके इष्ट देवता कौन है? तो थारू जनजाति के जो इष्ट देवता हैं वो है शिव। कौन है भैया? शिव। तो थारू जनजाति के इष्ट देवता कौन है? तो थारू जनजाति के इष्ट देवता है शिव। ये थारू जनजाति के इष्ट देवता हैं शिव, ध्यान रखना है आपको। तो ये इष्ट देवता हो गए, प्रमुख त्योहार इनका हो गया, शोक के रूप में मनाया जाने वाला त्योहार इनका हो गया। उसके अलावा जो ये वर्ड है, इनकी शब्दावलियां हैं, इनके बारे में बता दिया है। उसके अलावा ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, गोरखपुर मेन आपको ध्यान रखना, तराई क्षेत्र का, तराई क्षेत्र का जो ये आपका गोरखपुर है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना। बहराइच, लखीमपुर खीरी, यहाँ पे आपका ये थारू जनजाति पाई जाती है। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है आपका थारू जनजाति, है नहीं। तो ये थारू जनजाति के बारे में आपको इतनी बात याद रखनी है। इनके इष्ट देवता, इनका प्रमुख त्योहार कौन सा है, दीपावली को शोक के रूप में मनाते हैं। कुछ इनकी ये वर्ड हैं, कुछ शब्दावलियाँ, इन शब्दावलियों को आपको ध्यान रखना है, है नहीं। अच्छा, एक बार आपको ध्यान रखना, एक बार उत्तर प्रदेश में एक एग्जाम हुआ था, उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती जो होती है, यूपी टेट का एग्जाम होता है। तो इसमें यूपी टेट के एग्जाम में ये पूछा गया था कि थारू जनजाति किस प्रांत में पाई जाती है, है नहीं। तो वहां पे ऑप्शन में आपका उत्तर प्रदेश भी था, वहां पे ऑप्शन में आपका उत्तराखंड भी था। अब कुछ बच्चे तो उत्तराखंड लगा के आए, कुछ बच्चे तो जो थे वो आपका क्या लगा के आए, कुछ बच्चे जो थे वो उत्तर प्रदेश लगा के आए। लेकिन आयोग ने क्या काम करा यहाँ पे कि आयोग ने माना तो उत्तर प्रदेश था, है नहीं, लेकिन बाद में जब कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन बन गया ना, तो आयोग को उत्तराखंड भी मानना पड़ा और आयोग ने दोनों पे कॉमन कर दिया। तो ऐसी बात नहीं है कि उत्तराखंड में नहीं पाया जाता। तो मैं आपसे बता दूं, यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है कि ये जो उत्तराखंड वाली, ये जो है उत्तराखंड, यहाँ जो सीमावर्ती क्षेत्र है जिसमें आपका यहाँ से आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे आता है पीलीभीत। ये क्या है आपका? पीलीभीत वगैरह। तो पीलीभीत वगैरह में भी आपको ध्यान रखना। उसके अलावा जो ये आपका उत्तराखंड है, इस उत्तराखंड में भी आपको मैं बता दूं, उत्तर उत्तराखंड में भी जो है वो थारू जनजाति पाई जाती है। इसके अलावा जो है वो यहाँ पे भी थारू जनजाति पाई जाती है, पीलीभीत में भी पाई जाती है, उत्तराखंड में भी आपका थारू जनजाति पाई जाती है। थारू समाज के लोग रहते हैं उत्तराखंड के अंदर भी। तो उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में दोनों में पाई जाती है। उत्तर प्रदेश में कहाँ पाई जाती है मैं बता चुका हूँ।
उसके अलावा इनसे जुड़ी हुई शब्दावलियों के बारे में बता चुका हूँ, उनसे जुड़ी हुई मोस्ट विशेषताएं मैं आपको बता चुका हूँ, है नहीं, इनके बारे में ध्यान रखना। अब हमारा अगला क्वेश्चन क्या था? हमारा अगला क्वेश्चन ये था कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियां कहाँ पे पाई जाती हैं? तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियां पाई जाती हैं यहाँ पर। ये क्या है जी? सोनभद्र, ये सोनभद्र है, है नहीं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनजातियां सोनभद्र में पाई जाती हैं। अब अगर आपसे पूछे कि सोनभद्र में कौन कौन सी पाई जाती हैं तो उनके बारे में बताना है। तो देखो एक आपको यहाँ पे ध्यान रखना, ये हमारा ललितपुर है, ये हमारा क्या है बेटा, ये हमारा यहाँ ललितपुर है, ये ललितपुर हो गया। ललितपुर में एक जनजाति पाई जाती है और उस जनजाति का नाम है आपका सहरिया। कौन सी जनजाति है वो? सहरिया जनजाति, सहरिया जनजाति। तो ये जो सहरिया जनजाति है ये कहाँ पे पाई जाती है? तो ये सहरिया जनजाति उत्तर प्रदेश के ललितपुर में पाई जाती है, ठीक है, ध्यान रखना। अब इस सहरिया में लास्ट में देखो, सहरिया उत्तर प्रदेश के ललितपुर में पाई जाती है। सहरिया में देखो सहरिया, लास्ट में क्या प्रत्यय आ रहा है, लास्ट में क्या आवाज आ रही है? लास्ट में आ रही है रिया, इया या रिया, इया या रिया, या तो आपका सहरिया, रिया या फिर इया, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सहरिया जिसके लास्ट में रिया आ रहा है, सहरिया, वो आपका ललितपुर में है। बाकी उसके अलावा जितनी भी आपका लास्ट में ईया और रिया वाली जनजातियां होंगी ना, वो सारी की सारी कहाँ पे होंगी? तो वो सारी की सारी आपको मैं बता दूं, वो सारी की सारी आपका सोनभद्र में होंगी, टोटल सोनभद्र में होंगी। जैसे जैसे आपको मैं बता दूं अगरिया, देखो कौन सी हो गई, जैसे अगरिया, अगरिया के बाद में आपसे कह दे पहरिया, अगरिया, अगरिया के अलावा आपसे कह दे पहरिया, पहरिया, देखो आ रहा है ना रिया, तो अगरिया आपसे कह दे तो सोनभद्र है नहीं, पहरिया आपसे कह दे तो सोनभद्र। उसके बाद में आपसे कह दे मुइया, तो मुइया भी अगर आपसे कह दे तो आपको ध्यान रखना मुइया, तो मुइया भी कहाँ पाई जाती है? मुइया भी आपका जो है ये सोनभद्र में हो गई, है नहीं। उसके अलावा अगर आपसे कह दे यहाँ पे और देखो यहाँ पे लिख देते हैं आगे, कोई बात नहीं है। उसके अलावा अगर आपसे कह दे चेरो, चेरो जनजाति, तो ये चेरो जनजाति भी कहाँ पे पाई जाती है? सोनभद्र में पाई जाती है। चेरो के अलावा आपसे कह दे पंखा, चेरो, चेरो के अलावा आपसे कह दे पंखा, तो ये पंखा जनजाति भी आपका जो है वो सोनभद्र में पाई जाती है, चेरो पंखा। उसके अलावा आपसे कह दे पनीका, पनीका जनजाति, तो ये पनीका जनजाति भी कहाँ पे पाई जाती है? ये पनीका जनजाति भी आपका सोनभद्र में पाई जाती है, है नहीं, ध्यान रखना। तो देखो ध्यान रखना, सबसे ज्यादा जनजातियां सोनभद्र में पाई जाती हैं। सारी रिया वाली, रिया और ईया वाली जितनी भी जनजाति हैं सब सोनभद्र में है। बट एक आपको ध्यान रखना है कि जो सहरिया है, ये सहरिया आपका पाई जाती है ललितपुर में। बाकी अगरिया, पहरिया, मुइया, आपका चेरो, पंखा, पनिका, ये सब कहाँ पे पाई जाती हैं? सोनभद्र में पाई जाती है, है नहीं। अच्छा, सोनभद्र में एक सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट जनजाति भी पाई जाती है, और जो सोनभद्र में सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जनजाति पाई जाती है ना, तो उस जनजाति का नाम क्या है? तो उस जनजाति का नाम है बेटा खरवार। कौन सी जनजाति है? खरवार जनजाति। ये जो खरवार जनजाति है ना, ये आपका उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में पाई जाती है। और इस खरवार जनजाति का जो मुख्य नृत्य है ना, तो इस खरवार जनजाति का मुख्य नृत्य क्या है? तो इस खरवार जनजाति का मुख्य नृत्य है कर्मा। कौन सा है जी? कर्मा। ये आपको ध्यान रखना है, तो इसको ध्यान रखना है आपको जरूर। ये मोस्टली पूछी जाती है, कई बार पूछ ली गई है कि खरवार जनजाति कहाँ पे पाई जाती है। तो खरवार जनजाति पाई जाती है कहाँ पे? सोनभद्र में। और खरवार जनजाति का मुख्य त्योहार क्या है, सॉरी मुख्य नृत्य क्या है? तो कर्मा आपका जो है खरवार जनजाति का मुख्य नृत्य क्या है? कर्मा। और कहाँ पे पाई जाती है? सोनभद्र में पाई जाती है। उसके अलावा सोनभद्र में अगरिया पाई जाती है, पहरिया पाई जाती है, मुइया पाई जाती है, चेरो पाई जाती है, पंखा पाई जाती है, पनिका पाई जाती है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात जनजातियां आपको मोस्टली ध्यान रखना ही रखना है कि ये सोनभद्र में पाई जाती हैं, है नहीं, ध्यान रखना। तो सोनभद्र में सबसे ज़्यादा जनजातियां पाई जाती हैं, है नहीं। बाकी आपका जो ये है ना सहरिया, ये ललितपुर में पाई जाती है, बाकी सारी रिया आपका सोनभद्र में पाई जाएंगी, है नहीं, ध्यान रखना। तो ये आपका कंप्लीट हो गया। उसके अलावा यहाँ पे देखना, अगर आपसे कहे कि उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनजातियां कहाँ पे पाई जाती हैं, तो देखो बेटा यहाँ पे एक जिला आता है बागपत। ये जिला क्या है? बागपत। इस बागपत में जो है ना उत्तर प्रदेश में सबसे कम जनजातियां पाई जाती हैं, है नहीं, सबसे कम जनजातियां यहीं पे पाई जाती हैं। और सबसे ज़्यादा सोनभद्र में मैंने आपको बता भी दिया, है नहीं, ध्यान रखना। उसके अलावा आपका सबसे बड़ी जनजाति थारू है। थारू कहाँ पे पाई जाती है, कैसे कैसे, सारी विशेषता मैं बता चुका हूँ। सहरिया के बारे में विशेषता बता चुका हूँ, है नहीं, ध्यान रखना। अब यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट आपको एक जिला और ध्यान रखना है, और वो जिला कौन सा है, तो यहीं पे मैं आपको बता दूं, उत्तराखंड से सटा हुआ है आपका ये, यहाँ पे एक जिला है और इस जिले का नाम है बिजनौर। क्या नाम है जी? बिजनौर। तो यहीं पे आपको ध्यान रखना, उत्तराखंड से सटा हुआ एक जिला है, जिले का नाम है बिजनौर। इस बिजनौर के अंदर दो बहुत महत्वपूर्ण जनजातियां पाई जाती हैं। तो इस बिजनौर के अंदर दो महत्वपूर्ण जनजातियां पाई जाती हैं और इस बिजनौर के अंदर दो महत्वपूर्ण जनजातियां वो कौन कौन सी हैं? तो एक तो आपको ध्यान रखना है बुक्सा जनजाति। कौन सी जनजाति है? बुक्सा जनजाति, है नहीं। और बुक्सा जनजाति के अलावा एक आपको ध्यान रखनी है आपको माहीगीर जनजाति। कौन सी जनजाति है भैया? माहीगीर जनजाति।
कौन सी है? माहीगीर जनजाति। तो माहीगीर जनजाति और एक आपको ध्यान रखना है बुक्सा जनजाति, ये दोनों जनजातियां आपका बिजनौर में पाई जाती हैं, है नहीं, ध्यान रखना। अच्छा, थारू जनजाति का एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और है, मैं आपसे बता दूं, थारू जनजाति का एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये है कि ये अपने आप को किसका वंशज मानते हैं? तो थारू जनजाति अपने आप को ना किरात वंशी कहती है। क्या कहते हैं? किरात वंशी, है नहीं। तो थारू जनजाति अगर पूछे कि थारू जनजाति अपने आप को किसका वंशज मानती है, तो थारू जनजाति अपने आप को किरात वंशज मानती है, नहीं, ध्यान रखना। तो थारू complete, Sonbhadra complete, Lalitpur complete, Baghpat में कुछ नहीं, बागपत में सबसे कम। उसके अलावा ये आपका डिस्ट्रिक्ट है बिजनौर। बिजनौर में आपका दो महत्वपूर्ण जनजातियां पाई जाती हैं, एक बुक्सा और एक आपको ध्यान रखना है माहीगीर जनजाति, है नहीं। माहीगीर जनजाति की विशेषता मैं आपको यहाँ पे बता दूं, है नहीं। देखो माहीगीर जनजाति की विशेषता यहाँ पे देख लो क्या है। माहीगीर जनजाति के बारे में अगर आपसे कहे कि माहीगीर जनजाति कहाँ पे पाई जाती है, तो माहीगीर जनजाति देखो कहाँ पाई जाती है, बिजनौर में पाई जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। माहीगीर जनजाति कहाँ पाई जाती है? बिजनौर में, है नहीं। ये कहे कि धर्म से कौन है ये, तो धर्म से देखा जाए तो ये मुस्लिम है। धर्म से देखा जाए तो कौन है ये, तो धर्म से देखा जाए तो धर्म से है ये मुस्लिम, ठीक है। अगर इनसे पूछा, मतलब इनका मुख्य व्यवसाय अगर पूछा जाए तो इनका मुख्य व्यवसाय क्या है, तो इनका मुख्य व्यवसाय है मछली पकड़ना। इनका मुख्य व्यवसाय क्या है, तो इनका मुख्य व्यवसाय है मछली पकड़ना। इसलिए इनको ना मछुआरा भी कहा जाता है। इसलिए इनको क्या कहा जाता है, इसलिए इनको मछुआरा भी कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखना। माहीगीर जनजाति बिजनौर में मुस्लिम धर्म के लोग हैं, मछली पकड़ने का इनका मुख्य व्यवसाय है, इसलिए इनको मछुआरा भी कहा जाता है। और एक विशेषता और है इनकी कि अगर इनके यहाँ पे किसी तरह का कोई विवाद होता है, किसी तरह की कोई लड़ाई वड़ाई झगड़ा होता है ना, तो ये अपना निपटारा खुद कर लेते हैं, है नहीं। तो कैसे करते हैं निपटारा, तो अगर आपसे कहे कि ये न्यायालय के लिए क्या करते हैं, न्याय के लिए क्या करते हैं, तो न्याय के लिए आपको ध्यान रखना है, न्याय के लिए खुद से करते हैं, है नहीं। न्याय क्या करते हैं ये आ, स्वयं करते हैं। और स्वयं कैसे करते हैं, तो एक तो इनके यहाँ होता है, मैं आपसे बता दूं, बादशाह, और एक इनके यहाँ होता है क्या, वजीर। तो एक हो गया इनके यहाँ पे बादशाह और एक हो गया यहाँ पे इनके यहाँ वजीर। तो वजीर और बादशाह ये दोनों ही जो है क्या कर लेते हैं, स्वयं न्याय कर लेते हैं। ये माहीगीर जनजाति की सबसे बड़ी विशेषता है, ये सबसे बड़ी विशेषता है माहीगीर जनजाति की। समझ में आ गया। अच्छा, अगर हम बात करें बुक्सा जनजाति की, तो बुक्सा जनजाति में कोई खास नहीं है। आ, बुक्सा जनजाति अपने आप को किसका वंशज मानती है? अगर क्वेश्चन बन जा कि आ, ये बुक्सा जनजाति अपने आप को किसका वंशज मानती है, तो बुक्सा जनजाति अपने आप को मानती है पतवार वंशज।
पतवार वंशज, है नहीं। और ये जो पतवार वंशज होते हैं ना, ये राजपूतों के वंशज होते हैं, है नहीं। तो ये पतवार वंशज अपने आप को जो है कहती है, बुक्सा जनजाति कहती है कि हम जो है भैया पतवार वंशी हैं। और पतवार वंशी में बुक्सा आपका जो है वो बुक्सा जो है वो पतवार वंशजों का रिलेटेड है। और ये अपने आप को राजपूतों का वंशज भी कहते हैं, अपने आप को स्वयं को राजपूतों का वंशज भी कहते हैं, पतवार वंशज भी हैं ये। और इनकी जो प्रवृत्ति होती है ना वो लड़ाकू प्रवृत्ति होती है, है नहीं। आ, क्योंकि राजपूतों का क्या है, राजपूतों का आप देख लो पहले से ही जो कि लड़ाकू प्रवृत्ति की चीज़ें रही हैं उनके साथ में, मुगल काल से देख लो आप, है नहीं। तो इसलिए जो है ना ये बुक्सा जनजाति अपने आप को लड़ाकू प्रवृत्ति का भी कहती है। क्या कहती है? लड़ाकू प्रवृत्ति, ठीक है। तो ये लड़ाकू प्रवृत्ति के भी होते हैं। उसके साथ साथ में बुक्सा जनजाति बिजनौर में पाई जाती है, अपने आप को पतवार वंशज मानते हैं। उसके अलावा ये अपने आप को राजपूतों का भी वंशज मानते हैं, है नहीं, ध्यान रखना, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की जनजातियों में मैंने आपको उत्तर प्रदेश की जनजातियां आज टॉपिक कंप्लीट करा दिया। सबसे ज़्यादा सोनभद्र में आपके सामने सब रखी हुई है, सबसे कम बागपत में वो रखा हुआ है। सबसे बड़ी जनजाति थारू है, उसके बारे में सब कुछ करा दिया। उसके बाद में सहरिया आपका ललितपुर में पाई जाती है, बाकी सारी भी आपका कहाँ पे पाई जाती हैं? सोनभद्र में पाई जाती हैं। उसके अलावा बिजनौर में दो महत्वपूर्ण जनजातियां पाई जाती हैं, बुक्सा और महीगीर। महीगीर धर्म से मुस्लिम है, इनका मुख्य व्यवसाय मछली पकड़ना है, इसलिए इनको मछुआरा भी कहा जाता है। और ये खुद से अपने आप से किसी विवाद को निपटा लेते हैं, न्याय कर लेते हैं। और इनके यहाँ न्याय करने के लिए दो प्रमुख व्यक्ति हैं, एक बादशाह और एक वजीर। बुक्सा जनजाति अपने आप को पतवार वंशज कहती है और राजपूतों का वंशज भी कहते हैं। ये बुक्सा जनजाति जो है एक लड़ाकू प्रवृत्ति वाली जनजाति होती है। तो यहाँ तक आपको जो है वो सब ध्यान रखना है कि क्या पढ़ाया गया जनजाति में, है नहीं। अब क्या करेंगे, जितना हमने आज तक पढ़ा दिया ना, अब तक आपकी सात क्लासेस हो चुकी हैं उत्तर प्रदेश की, है नहीं। तो अब तक हमने जितना भी पढ़ा दिया उत्तर प्रदेश के अंदर जो है, तो इसका यहाँ से टेस्ट होगा। टेस्ट क्या होगा, यहीं पे आपको क्या लगा देंगे, यहीं पे एक स्लाइड लगा देंगे, मतलब प्रैक्टिस, और यहीं से आपको कराते चले जाएंगे, है नहीं। और उसमें 50 क्वेश्चन होंगे उत्तर प्रदेश के, है नहीं, स्पेशल 50 क्वेश्चन होंगे जितना हमने आ, आपको अब तक पढ़ा दिया सात टॉपिक में, है नहीं। तो यहाँ से आपको करवाए जाएंगे, बढ़िया से कराए जाएंगे। अच्छा, जितना हमने पढ़ाया उसमें से एक क्वेश्चन पूछेंगे हम, आप हमें कमेंट में लिख के देना आंसर उसका कि कितना हुआ कितना नहीं हुआ। एक दो क्वेश्चन पूछेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेंगे यहाँ से। एक दो क्वेश्चन जैसे मान लो हम कहें आपसे कि क्या गाजीपुर जो है वो बिहार राज्य से अपनी सीमा स्पर्श करता है या नहीं करता है, तो आप कमेंट में लिख के दो कि हाँ बिहार से अपनी सीमा स्पर्श करता है या नहीं करता है गाजीपुर, है नहीं, लिख के दो। उसके अलावा दूसरा क्वेश्चन बताओ कि उत्तर प्रदेश के कितने जिले जो हैं वो नेपाल देश से सीमा स्पर्श करते हैं, है नहीं। आपका पाँच है, छः है, सात है, आठ है, जितने भी जिले हैं आप नीचे कमेंट में लिख के आंसर दो, ठीक है। बाकी इसकी प्रैक्टिस लगवा देंगे आपका नेक्स्ट डे, ठीक है। तो थैंक यू क्लास, बाकी कल मिलते हैं।